खबर है Rajasthan से, जहाँ पर लगातार हो रही बारिश से कई इलाकों में जल जमाव के हालात बन गए हैं। लोगों को परेशानियाँ उठानी पड़ रही है। सीकर में तेज बारिश के बाद तबाही का मंजर सामने आया है। कई इलाके पानी में पूरी तरह डूब गए। इतना ही नहीं, बिल्डिंग की दीवारें गिरने से गाड़ियों को भी नुकसान पहुँचा है।
मैं किसी ऐसी जगह पे नहीं खड़ा हूं जो कि पानी के बीच में बनी हुई हो, बल्कि यहाँ की सड़क ही तालाब में तब्दील हो गई है। बात कर रहा हूं सीकर की, जहां पर कि उद्योग नगर का ये नज़ारा है कि पूरी सड़क जहां तक आपकी नज़र जाएगी ये पूरी आपको तालाब में तब्दील हुई नजर आएगी। मानसून की इस बार Rajasthan में झमाझम बारिश हुई है। बिपरजॉय का तूफान का जो असर था वह भी कई जिलों में देखने को पड़ा, लेकिन शेखावटी इलाके की यदि बात की जाए तो यहाँ पर मानसून कुछ ज़्यादा ही मेहरबान नज़र आ रहा है और इसी का नतीजा है कि यहाँ की सड़कें, गली मोहल्ले इस तरह से तालाब में तब्दील हुई नज़र आती है। यह उद्योग नगर का इलाका है, पुलिस थाने के ठीक सामने ये आप हालत देख सकते हैं किस तरह से। और ज़रा पीछे की तरफ मैं आपको दिखाता हूँ कि पानी देखिए, बारिश रुके हुए करीब 10 से 12 घंटे हो गए हैं, बावजूद इसके यहाँ पर गाड़ियाँ अभी तक फंसी हुई है, क्योंकि यही एक बड़ा रास्ता है जाने का सड़क के उस पार। और यहाँ पर पानी भरे होने के कारण लोगों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। और ये जो परिवार के लोग आप इस तरफ देख रहे हैं मेरे साथ यहाँ पर, ये लोग वो हैं जो कि पानी से किस कदर परेशान हैं, अंदाज़ा लगाया जाना मुश्किल नहीं है। इनकी हालत देखकर सभी लोगों के घरों के दुकानों में पानी चला गया है। ये घर देखिए किस तरह से पानी चला गया। वो भाई साहब ने अभी अभी दुकान खोलने की हिम्मत यहाँ पर की है। स्कूल की बस है ये, एक स्कूल की बस यहाँ से निकली है, लेकिन निकल नहीं पा रही है क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा भरा पड़ा है। और ये भी पता नहीं कि यहाँ पर कितने गड्ढे होंगे। यही कारण है कि स्कूल की यह बस अब आ, पलट के वापस जा रही है, उसमें बच्चे भी आपको नजर आएंगे स्कूल की बस में। तो ये नज़ारा है सीकर का। और यहाँ पर ऐसा पहली बार नहीं है कि इस बार की बारिश में ही पानी भरा है। जब भी जरा सी तेज बारिश होती है सड़कों का नज़ारा इसी तरह से हो जाता है, हर जगह आपको पानी ही पानी नज़र आने लगता है। तो कुल मिलाकर इस बार सीकर का नज़ारा लोगों को काफ़ी डराने वाला भी है, चौंकाने वाला भी है, क्योंकि यहाँ की सड़कें तालाब में तब्दील हो गई है।
तो ये कुदरती कहर है या फिर सरकार या सिस्टम की लापरवाही, आप खुद ही तय कर सकते हैं। छोटा सा ब्रेक लेंगे यहाँ पर, बने रहिए हमारे साथ।